Jawan movie में छुपी हैं ये बारह बातें। समीर वानखेड़े का ज़िक्र। बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर। फ़िल्म के इस डायलॉग को सुनकर ऐसे लगता है कि वो ये डायलॉग समीर वानखेड़े को ही बोल रहे हैं। आर्यन खान एनसीबी केस की तरफ़ इशारा करते हुए इस डायलॉग को srk ने दुबई फ़िल्म सेलिब्रेशन के दौरान भी कहा था। अरविंद केजरीवाल के जैसे भाषण, जैसे पॉलिटिशियन अरविंद केजरीवाल ने वोटर्स को सतर्क रहकर वोट्स डालने की अपील की थी, कुछ वैसे ही srk ने भी वोटिंग राइट्स और रिस्पॉन्सिबल वोटिंग पर फ़िल्म में रोशनी डाली है और अपने डायलॉग में कहा है कि क्यों हम सरकार चुनते वक्त सवाल नहीं करते। देश में बढ़ते हुए फार्मर सुसाइड केसेस। भारतीय किसान बिल ने भारत में काफ़ी टेंशन पैदा किया था। फ़िल्म में किसानों की आत्महत्या की समस्या को बहुत ही नाजुक तरीके से दिखाया गया है। srk अपने कैरेक्टर के थ्रू एक अमीर आदमी से पैसे वसूल करके सभी किसानों का अर्ज़ अदा करते हुए दिखाई देते हैं। भोपाल गैस हादसे का ज़िक्र। 1984 में भोपाल में हुए इस दिल दहला देने वाले हादसे के बारे में कौन नहीं जानता। jawan movie में इस पर ध्यान दिया गया है, जिसमें कई लोगों की जान चली गई। फ़िल्म में गलत इंडस्ट्रियल काम और उनके सरकार पर होने वाले प्रभाव पर ध्यान दिया गया है। इतना ही नहीं srk और उनकी टीम ऐसी फैक्ट्रीज को बंद करने की तरफ़ भी काम करते हैं। स्वदेश फ़िल्म की कावेरी माँ। इस फ़िल्म में रिद्धि डोगरा को srk की माँ का किरदार निभाते हुए देखा गया है, जिनके कैरेक्टर का नाम कावेरी अम्मा है। क्या ये नाम आपको कुछ याद दिलाता है? 2004 में आई srk की फ़िल्म स्वदेश में उनकी माँ का नाम कावेरी अम्मा ही था। 2017 में गोरखपुर हॉस्पिटल हादसा। jawan movie में गोरखपुर हॉस्पिटल हादसे जैसा एक हादसा दिखाया गया है, जहाँ सरकार की लापरवाही के कारण 60 से ज़्यादा बच्चों की ऑक्सीजन की कमी के चलते मौत हो गई थी। उस समय डॉक्टर कफील खान ने उन्हें बचाने की हर कोशिश की, लेकिन बाद में उन्हें फेक केस में फंसा दिया गया। फ़िल्म में सान्या मल्होत्रा द्वारा निभाए गए डॉक्टर ईरम के किरदार में डॉक्टर कफील खान से काफ़ी मेल खाता है, क्योंकि ये उनकी भी सरकारी असफलता को छिपाने के लिए फंसा दिया गया था। शोले फ़िल्म का ज़िक्र, क्या आपने srk द्वारा यूज़ की गई बेल्ट पर गौर किया? जी हाँ ये फ़िल्म शोले में गब्बर द्वारा यूज़ की गई बेल्ट से काफ़ी मेल खाती है। अपरिचित फ़िल्म वाली look. South industry film actor Vikram ने जो मास्क फ़िल्म अपरिचित में पहना था, कुछ वैसा ही मास्क srk ने भी फ़िल्म jawan में पहना है। अपनी असलियत छुपाते हुए इस मास्क को पहनकर srk ने अपरिचित की याद दिला दी है। बाहुबली फ़िल्म का ज़िक्र। जब मूवी में विक्रम अपने खास आदमी काली के साथ सामना करते हैं तो उनको हँसी मज़ाक में बाहुबली के नाम से बुलाते हैं। दिल तो पागल है मूवी का ज़िक्र। राहुल नाम तो सुना ही होगा। दिल तो पागल है मूवी का ये मशहूर डायलॉग को jawan फ़िल्म में दोबारा रिक्रिएट किया गया है, जहाँ srk बोलते हैं राठौर, विक्रम राठौर, नाम तो सुना ही होगा। खलनायक की वापसी। जी हाँ, इस फ़िल्म में संजय दत्त का भी कैमियो रोल दिखाया गया है, जहाँ वो अपनी ग्रैंड एंट्रेंस फ़िल्म खलनायक के आइकॉनिक डायलॉग नायक नहीं खलनायक हूँ मैं के साथ करते हैं। धूम फ़िल्म जैसे स्टंट्स। क्या आप सभी को धूम फ़िल्म के बाइक स्टंट्स याद हैं? अगर हाँ तो jawan फ़िल्म में भी कुछ उसी तरह के बाइक स्टंट्स आजमाए गए हैं, जो धूम फ़िल्म की याद दिलाते हैं।